हेलो क्लास ट्वेल्थ स्टूडेंट्स, चलिए देखते हैं। मैंने आपके लिए एक बुक परचेज की है सीयूईटी क्वेश्चन बैंक। इस बुक का बाय लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाके आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं। ये बुक आपको अमेज़न पे भी और ओसवाल की वेबसाइट पे भी मिल जाएगी। अब कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट का जो आपका फॉर्म है वो आप ऑलरेडी फिल कर चुके होंगे। क्लास ट्वेल्थ के फाइनल एग्जाम्स के बाद अभी इसकी डेट आएगी एग्जाम की दो तीन महीने बाद, तो तब आपको एग्जाम देना है। आपको सेंट्रल यूनिवर्सिटीज या फिर बड़े-बड़े कॉलेजेस में एडमिशन लेने के लिए अब परसेंटेज बेस पे आपका एडमिशन नहीं होगा, इस टेस्ट बेस पे आपका एडमिशन होगा। अब इस बुक के अंदर क्या है, एक जनरल टेस्ट आता है, जो पेपर होगा हमारा, वहां पे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स के तो क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, बायोलॉजी के आएंगे जो बायो वाले स्टूडेंट्स हैं, और साथ में आपका एक जनरल टेस्ट आता है, उसकी प्रिपरेशन आपको बहुत अच्छे से करनी पड़ेगी, तो उसके लिए ये बेस्ट बुक है। अब यहाँ पे देखो क्या क्या दे रखा है, चैप्टर वाइज थ्योरी दे रखी है, इंक्लूडिंग क्वेश्चन पेपर ऑफ 2023 दे रखा है, न्यू क्वेश्चन फॉर्मेट दे रखा है, और साथ में देखो यहाँ पे क्या लिखा है, scan the QR code inside the take online test for the self assessment. अंदर क्यूआर कोड भी दे रखा है बुक के अंदर, उसको जैसे ही आप स्कैन करेंगे तो आप इनकी वेबसाइट पे चले जाएंगे, वहां से जाके आप टेस्ट असेसमेंट ले सकते हैं, मतलब टेस्ट दे सकते हैं, पता लग सकता है कि जनरल टेस्ट में आप कितने मार्क्स स्कोर कर रहे हैं। ठीक है, तो ये बुक आप बाय कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। अब चलते हैं इस बुक के अंदर, देखते हैं क्या कुछ है अच्छा सा। तो सबसे पहले तो देखो बच्चों, ये हमें सोल्व पेपर दे रखा है 2023 का, इसको बाद में देखेंगे, पहले इधर आ जाओ, कंटेंट क्या है इस बुक के अंदर। तो यहाँ पे आपको सारे के सारे चैप्टर्स दे रखे हैं। अब ये मत सोचना कि सर 30 चैप्टर्स यहाँ पे दे रखे हैं तो आप घबराना नहीं है, बिल्कुल सिंपल से क्वेश्चन है बच्चों। जो पीसीएम लेके आया है ना, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ जिसके पास है, ये चैप्टर्स ना बिल्कुल हलवा है उनके लिए, चुटकियों में चुटकी बजाते ही सोल्व आउट कर दोगे आप इन क्वेश्चंस को। और ऐसा नहीं है कि इस टेस्ट के अंदर आपको बहुत ज्यादा डिफिकल्ट चीजें देखने को मिलेंगी, सिंपल सिंपल से क्वेश्चंस आते हैं। और ध्यान से क्या करना है, देखो सीरीज कंप्लीशन है, एनालॉगी है, कोडिंग डिकोडिंग है, ब्लड रिलेशन है, डायरेक्शन के क्वेश्चन है, नॉन वर्बल वर्बल रीजनिंग है, एलसीएम एचसीएफ है, नंबर सिस्टम है। क्लास एट्थ नाइन टेंथ में पढ़ के आ चुके हैं ये चीजें हम। एवरेज निकालना, percentage, profit loss, simple interest, compound interest, but concept क्या है, इन सब के फॉर्मूले आपको पता होने चाहिए। बस ये चीजें अगर आपको आ गई ना तो सारे के सारे क्वेश्चंस कर लोगे। अब इधर आ जाओ, यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन पेपर के अंदर क्या कुछ पूछा गया था लास्ट ईयर। सबसे पहले भाई ये तो हमारे जनरल टेस्ट के अंदर जनरल क्वेश्चन दे रखे हैं भाई, कुछ यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे कि ये बुक्स के नाम है और ऑथर्स दे रखे हैं, किस किस ने लिखे हैं वो आप यहाँ से याद भी कर सकते हैं जिसको नहीं पता है। आगे चलते हैं भाई, ये क्या दे रखा है, the relation between the values of a country imports and the exports is called balance of trade कहलाता है, इंपोर्ट एक्सपोर्ट। आगे क्या है, if today is Saturday then what will be the day on the 363 third day. तो 363 दिन बाद कौन सा दिन होगा, तो आज सैटरडे है तो फ्राइडे आ गया। इसका कंसेप्ट यहां पे सिखा रखा है किस प्रकार से आपको इनको सोल्व आउट करना है। आगे चलते हैं, मीडियन दे रखा है, ये दे रखा है, value of x find out करनी है, मीडियन का फॉर्मूला लगाना है, क्लास टेंथ में सीखा था, यहाँ पे निकाल के भी दिखा रखा है। आगे देख लो, ये दे रखा है here are some words translated from a artificial language, ये इस प्रकार से ट्रांसलेट कर रखे हैं, तो ऑल इंडिया रेडियो को आप किस प्रकार से ट्रांसलेट करेंगे। अब यहाँ से आपको क्या करना है, पहले देखो इसमें आया हुआ है मेरा ऑल इंडिया रेडियो, तो इंडिया देखना है आपको कि ये इंडिया किस चीज से ट्रांसलेट हुआ है, तो वो आपको यहाँ से वर्ड पिक पिक करके अपना आंसर बनाना है। ये डायरेक्शन का क्वेश्चन दे रखा है, ये angle of elevation class tenth का चैप्टर नाइन्थ का क्वेश्चन उठा के दे दिया। बस यही है, कोई ज्यादा डिफिकल्ट नहीं है, ये मत सोचना कि डिफिकल्ट है, बट इस बुक के अंदर से आपको ना पैटर्न पता चल जाएगा किस टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और कैसे हमें सोल्व आउट करना है, ये देख लो। उससे आगे आ जाओ, एलसीएम एचसीएफ का क्वेश्चन आ गया। ये बीच में थोड़े से जनरल क्वेश्चन है ना आपके जीके के क्वेश्चन, ये आपको अच्छे से रीड करने पड़ेंगे, यहां से आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। ये डायरेक्शन के क्वेश्चन हो गए, फिर दोबारा से ये relation, major is related to the lieutenant, lieutenant in the some way as the squadron leader is related to flying officer, ठीक है। तो यहाँ पे ये डायग्राम दे रखा है, इसके बेसिस पे आपको क्यों आंसर्स देने हैं। ये आ गया हमारा चैप्टर नंबर फर्स्ट क्लास इलेवेंथ का क्वेश्चन। तो भाई जिस बच्चे को सीयूईटी का एग्जाम देना है ना, जो क्लास एट्थ नाइन टेंथ का भी बच्चा इस वीडियो को देख रहा है बाय चांस, तो भाई आपको इलेवेंथ का सिलेबस बहुत अच्छे से आना चाहिए, नाइन्थ का, टेंथ का, इलेवेंथ का सिलेबस, तभी आप कर पाओगे इन क्वेश्चंस को। ये देख लो, यहाँ पे सीरीज के क्वेश्चन दे दिए कि लैडर जो है इस प्रकार से रिलेट करती है तो लाइट किस प्रकार से रिलेट करेगी ये आपको बताना है। यहाँ से पिक करके भी देख सकते हैं, नहीं तो ये देख सकते हैं एल स्टैंड्स फॉर ट्वेंटी है तो ई स्टैंड्स फॉर थर्टीन है, तो क्या ऑर्डर यहाँ पे आपको लग रहा है ये देख लो। एल में एल का एल की पोजीशन ट्वेल्थ होती है, उसमें एट ऐड करके यहाँ फाइव सब्ट्रैक्ट कर रखा है, ये वन, ये एट ऐड, यहाँ भी एट, ये भी एट, सब में एट प्लस कर रखा है। तो ऐसे ही लाइट की पोजीशन जो होगी ना वर्ड लेटर्स की अपने इंग्लिश अल्फाबेट में, उसमें एट एट प्लस करके आपको आंसर बना देना है। ये कंसेप्ट आपको ढूंढना है। यहाँ पे देख लो एंगल ऑफ एलिवेशन का फिर क्वेश्चन दे रखा है चैप्टर नाइन क्लास टेंथ से। ये आ गया एरिया ऑफ रोम्बस से रिलेटेड आ गया। ये विटामिन का क्वेश्चन दे रखा है, डेफिशिएंसी ऑफ विटामिन बी की वजह से कौन सा रोग होता है, डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन की वजह से, ये डेफिशिएंसी ऑफ आयरन की वजह से क्या होता है, ये चीजें आपको दे रखी है। विटामिन ए की कमी से क्या होता है, ये चीजें, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस भी आपको देखने को मिलेंगे। आगे चलते हैं भाई, ये क्लॉक वाले क्वेश्चंस दे रखे हैं, यहाँ पे एंगल वाले दे रखे हैं कि भाई क्लॉक में ये टाइम हुआ है तो कितना एंगल होगा। तो आगे चलेंगे और देखते हैं यहाँ पे रेलवे की टिकट से रिलेटेड क्वेश्चन है ये। यहाँ पे एक डायग्राम दे रखा है, in figure out which number indicates doctor who are not married. यहाँ पे कुछ डॉक्टर्स के बारे में बता रखा है। ट्रायंगल जो है डॉक्टर्स को रिप्रेजेंट कर रही है, सर्कल जो है प्रोफेसर को, और मैरिड पीपल जो है स्क्वायर को। तो यहाँ पे हमें यह बताना है कि कौन से जो है डॉक्टर अनमैरिड हैं। अब देखो बच्चों, ये स्क्वायर के अंदर जो है, इस रेक्टेंगल सी के अंदर जितने भी आएंगे सारे के सारे क्या है, मैरिड। इधर जो आ रहे हैं वो क्या है, प्रोफेसर भी है, डॉक्टर भी है। ऊपर अकेले डॉक्टर है और अनमैरिड है, तो वन आंसर आ गया। बस ऐसे दिमाग लगाना है। Arrange the following in the meaningful sequence. इनको मीनिंगफुल सीक्वेंस में आपको ऑर्डर करना है। की, लॉक, डोर, रूम। कैसे करोगे? सबसे पहले आपके पास की होनी चाहिए, फिर लॉक होना चाहिए, लॉक में ही की लगाएंगे, फिर उसके बाद हम डोर ओपन करेंगे, फिर रूम के अंदर जाएंगे। बस ये मीनिंगफुल सीक्वेंस बन गया। Major constituent, constituent of natural gas क्या होता है? मीथेन होता है, ये आपको पता है। ये देख लो यहाँ पे X got 98 marks in exam which is 56% of the total marks. 50 एक मान लो आप हो, आपने 98 मार्क्स गेन किए हैं जो कि आपके टोटल मार्क्स का 56% बनता है। What is the maximum marks? आसान है भाई, यहाँ पे 56% ऑफ एक्स इक्वल टू 98, पता है ना, एक्स एज्यूम कर लिया आपने टोटल मार्क्स, उसका 56% 98 है, तो यहां से एक्स की वैल्यू आ गई 175। इस प्रकार से क्वेश्चंस कर लेंगे। क्लियर हो गए। बाकी और क्वेश्चंस जो हैं वो नेक्स्ट वीडियो में दिखा दूंगा मैं, और बुक को आप परचेज कर लें, क्योंकि ऐसे अगर मैं कराऊंगा तो भाई ज्यादा तो नहीं हो पाएंगे क्वेश्चंस, तो बुक को आप बाय करके वहां से आप आसानी से इनको क्वेश्चंस को कर सकते हैं। Thank you students for watching this video. तो बहुत ही अच्छी बुक है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और बाकी अपने जो कंसेप्ट है क्लियर करने हैं क्लास नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ के, वो नेक्सा क्लासेस के चैनल पे भी, अपने चैनल पे भी वीडियोस मिल जाएंगी। Thank you students for watching this video.